बॉलेवोड एक्टर रितिक रोशन और टाइगर श्रॉफ के फिल्म वह और जब से रिलीज हुई है तभी से बॉक्स ओफिस पर रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड तोड़ती जा रही है आपको बता दें कि फिल्म ने अब तक डॉमेस्टिक बॉक्स ओफिस पर 271 करोड 65 लाख उर्पे का कारोपार कर डाला है वहीं इस फिल्म ने सल्मान खान का भी बुरा हाल करके रख दिया है भायजान की रेस 3 से लेकर टाइगर जिंदा हैं को ये फिल्म किसी ना किसी मामले में मात दे चुकी है वहीं आपको बता दें कि रिटिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की वार ने सल्मान खान की फिल्म सुल्तान को भी एक मामले में मात दे डाली है दरसल सुल्टान ने बॉक्स आफिस पर 9 दिनों में 229 करोड 16 लाख रुपे की कमाई की थी वही वार ने 9 दिनों में 238 करोड 35 लाख रुपे की कमाई की थी इस हिसाब से देखा जाये तो वार ने सुल्टान को भी पटखनी दे डाली है साथ ही एक बार फिर सल्मान खान को धूल भी चटा दी है वार बॉक्स ओफिस पर जिस तरह से कमाई कर रही है उसे देख कर तो ऐसा ही लग रहा है कि ये फिल्म इतनी जल्देत हेटर से नहीं उतरने वाली है फिल्म ना सिर्फ देश में रिकॉर्ड तोड कमाई कर रही है बलकि रितिक और टाइगर ने इस फिल्म के जरीए विदेशों में भी धूम मचा रखी है आपको बता दें कि सिधार्थ आनंद के डारेक्शन में बनी ये फिल्म इस साल की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म साबित हुई है फिल्म को बनाने में मेकर्स ने 200 करोड रुपे खर्च किये है साथ ही इस फिल्म को दुनिया भर में 5,350 स्क्रीन्स पर रिलीस किया गया है इस फिल्म के एक्शन सीन्स की तारीफ हर जगा हो रही है रितिक और ट्राइगर ने फिल्म में जो काम किया है वो काबिल एतारीफ है दोने की जोड़ी लोगों को इतनी पसंद आई है कि जल्द ही फिल्म के दूसरे पार्ट का भी ऐलान हो चुका है फिल्म में रितिक और ट्राइगर के अलावा वानी कपूर भी इंपोर्टेंट शोल में नज़र आई है वैल देखने वाली बात तो अब यह होगी कि क्या वार इस साल की सबसे ज़ादा कमाई करने वाली फिल्म बन पाएगी या नहीं वैसे आपके इस पर क्या राए है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और बॉलिवुड से जोड़ी खबरों को जानने के लिए आप बने रहे हमारे साथ पिलिए भाया से जोड़ी थाख चापिए ल में थेडिशन किर सेथी उर इसलिए अपर कि आ था से जोडिए लुग वे वेगलेश्ट लेकिन तो कि हम समें हो मुच ताम इटके से एल्ट ध यद एल्र ऊस, चिक विवामी सिवाइब टेड़ा एंप अब प्रवक्ष सबस्क्राइब एक सब्सक्राइब यू आपका लाजावाब मैं गाया है और एक विए प्रवक्ष से बाहर निकल के बाकी रोल्स भी ट्राय कर ना चाहेंगे यू आपके जहन में प्लेगा तो पांसाल आपको इंड मैं एक कोशिष कि मैंस एक अलग एयरुदार निहारे निया यह तो I think this was little uncomfortable for me, action के बात करे तो I enjoy this genre very much और I ho जो कुछ भी हो, जो कुछ भी थोड़ा अचीव किया है इस करियर में, तो I think I credit to my, you know, the films that I've done and primarily being action films, of course. मेरे जितने भी इंस्पिरेशिंस रही हैं, you know, Jackie Chan से लेकर, Ritik Roshan तक, सारे, you know, बड़े-बड़े action heroes हैं. So, you know, I'm inspired to be like them, inspired to do things like them. and खासकर इस इंडुस्ट्री में जहां इतना competition है, you know, my peers are doing such amazing work, how does one stand out, how does one, you know, create an identity for himself, तो बस एक पहचान प्रेट करना है मुझे खुद को, खुद के लिए, और just to be identified by you saying, you know, that I'm an action hero, for me that's more than enough, really. Thank you. One small question to Vani. Ravi ji, we'll have to give the floor to somebody else, if you don't mind. हाँ, बोलिया मैं. हाँ, सिदार. सिदार, विब के एंड में आपने एक औप्शन रखाया है, सीक्वल का दिख रहा है, तो वो पहले से आपने डिए ते रखा था, की सीक्वल बनाना है, and second thing, कालिद अपकी ताइगरी होंगे या कुछ और प्लान है? Too early, but definitely the idea था कि इसको एक फ्रांचाइज में अपने, प्रवाइड ओडियन्स का प्यार मिले. I think audience की दिमांद है मोजन आप डिजायर, which is what जो होना चाहिए. तो I think बैठेंगे हम साथ फिर से लूंच टेबल पर बॉर्ट जल्द. Vani, Vani, my question is for you. There's a question on this side. Yeah, we're with you. Don't worry. Hi, Komal here from Indian Express. Vani, this has been the biggest film of your career, and now you are jumping into Samshera with Ranbir. What is the mind frame like? because, you know, of the success, and what can you tell us about the next film? So, strangely, my mind frame is exactly how it was before. I'm only relieved and excited and ecstatic about the fact that people have given it love. And I'm already shooting. I'm in the midst of shooting for Samshera, so that's also going really well, you know. I mean, I have a fabulous director there, and I have someone like Ranbir Kapoor as a co-actor again, who is a powerhouse of talent. I mean, he's one of my most watched actors as an audience. But, yeah, I'm just hoping, and I mean, it's a big relief, and it's a big, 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 you know, how do I say it? It's been a huge experience for me to be part of such a huge film, which is so larger than life, and I think Sid has presented me in a very different way than I have been before. So, this is an experience that's going to always be special for the rest of my life. Hi, everyone. This is Srishti from CNN News. My question is to, for Sadat, like you said, it was a very tough film to shoot. I want to ask you that, did its experience change you as a filmmaker in any way? Yes, he's become more handsome now. Apart from that, I think the way I evaluate myself is I try and evolve from each film of my own and try and make it different, and I'm the first person to criticize my own work. I try and find the shortcomings and try and apply them so I don't repeat those mistakes. So, there are certain learnings that I have taken from my previous films and something that I'm very harsh on myself, which I find as a very important process of evolving. And for a filmmaker, today I feel as my sixth film, I've made my best film. A lot of people make their first, second or third film as their best film and then pilfer out. But I think today, because of that process, because I'm able to criticize myself, there's certain growth in me. I can't pinpoint exactly what it is, but just the fact that just be able to criticize your own work, I think that is my process. Hi, Tiger. Hi, Ritik. Hi, Wani. This is me, Nandini Roy from FIFA Food. I want to ask Tiger first that the day that you signed the film, Ritik has been your inspiration. So, when you signed the film, that day that you have been with BAT, and that day that you have been promoting the film, it's been a successful film, so what is your journey of today's feeling? Today the feeling will be changed, because today he is my hero. So, you can say that Ritik, you have got your on-screen partner. Dance partner, dance partner, stage partner, ice cream partner, everybody. Look, I think the feedback is coming, I haven't had this chemistry with any of my past heroines also. Woo! So... Love it! Yeah, so, you know, answering your question, the feeling has been, you know, the same throughout. I still can't believe, you know... So, you think you have achieved one milestone? Definitely. Definitely, I think. Ritik as an inspiration. Definitely. And I'm blessed that, you know, I got to do my biggest film with my biggest hero, so, so, I couldn't have asked from that. Thank you, that's a beautiful question. We are running out of time, but... Ritik, would you agree to the fact that your earlier film, an earlier film like Super 30 also was a stu... experienced a stupendous success at box office. Do you agree ki agli film jise ane wali hoti to go usko help karti hai? Definitely. Of course. Yeah, that's... That's... I felt more encouraged after the success. Bohati important success tha for me. Because mere jo instincts tha os picture pe, they were very, very strong. Or agar bo fail hoti to I would have been a little affected. Because the most important thing for us in the creative line is to be able to trust our instincts. So, when your instincts get the... reaffirmed and get strengthened, it really empowers you a lot. So, yes. We hear that you are... That is getting ready with the next film. So, would you like to say something? My dad was born ready. Well, well...